नमस्कार, आपके साथ मैं Pooja Jadaun और आप देख रहे हैं the fact India. हर साल 25 जनवरी के दिन राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस का उद्देश्य नागरिकों को अपने मताधिकार का प्रयोग करने के प्रति जागरूक करना है। जागरूक करने के अलावा राष्ट्रीय मतदाता दिवस के जरिए देश के नागरिकों को निर्वाचन प्रक्रिया में भाग लेने के लिए भी प्रोत्साहित किया जाता है। देश में आज भी ऐसे कई लोग हैं जिनका वोटर आईडी कार्ड तक नहीं बना है। ऐसे में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के माध्यम से जागरूकता अभियान चलाकर नए मतदाताओं को मतदाता सूची में शामिल किया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर भारत के निर्वाचन आयोग ने चिंता व्यक्त की है। हालांकि भारत का जो निर्वाचन आयोग है वो कई तरह के प्रोग्राम है वो चलाता है। आपको जानकारी दे दें कि चुनाव आयुक्त ने एक जो वोटिंग प्रक्रिया होती है और इसके साथ ही जो चुनाव हैं आने वाले उनको लेकर भी चिंता व्यक्त की है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा है कि चुनाव प्रक्रिया में लोगों के विश्वास और निष्ठा को कम करने के लिए डीप फेक और साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग तेजी से हो रहा है। हालांकि उन्होंने आश्वस्त किया कि यदि ऐसा कुछ होता है तो झूठे नैरेटिव से चुनावों की अखंडता के मौलिक सिद्धांत से समझौता करने के किसी भी प्रयास को त्वरित और मजबूत उपायों से निपटा जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त ने 14वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस की पूर्व संध्या पर सभी मतदाताओं को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि प्रौद्योगिकी ने चुनावी प्रक्रिया को समृद्ध करने के लिए कई सुविधाओं को संभव बनाया है, लेकिन इसने लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए कई चुनौतियां भी पेश की हैं। हालांकि हम समान अवसर बनाए रखने के अपने संकल्प पर दृढ़ हैं। उन्होंने आश्वस्त किया कि झूठी कहानियों से चुनाव प्रक्रिया की पवित्रता को प्रभावित करने के किसी प्रयास से फौरन और कड़ाई से निपटा जाएगा। पहली बार मतदान करने वाले मतदाताओं से पूरे उत्साह के साथ अपने मताधिकार का प्रयोग करने का आग्रह उन्होंने किया और कहा कि युवा मतदान करने और अपने साथियों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करें। राजीव कुमार ने कहा कि इस साल भारत समेत 60 से अधिक लोकतांत्रिक देशों में चुनाव होंगे। हमारे देश पर सभी का ध्यान केंद्रित रहेगा क्योंकि ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे जीवंत लोकतंत्र है। इस खबर पर आपके विचार हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहें the fact India के साथ। ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.